Ram laddoo वाले moong dal ke pakode किसे पसंद नहीं होती। ट्रस्ट मी इतनी इजी है ना, ये मुझे आज पता चला है। मैं सोचती थी बहुत मुश्किल है बनाना सेम टेस्ट का, लेकिन भाई बहुत ही ज़्यादा ईजी है। सबसे पहले क्या करेंगे, इसकी ना ग्रीन वाली वो चटनी प्रिपेयर करेंगे, जिसमें हम डालेंगे धनिया, मूली के पत्ते, मिर्ची, अदरक और थोड़ी सी नमकीन, जिससे ना ये थिक हो जाए। नमक और नींबू डाल के अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे और कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, बस चटनी रेडी हो जाएगी वो तीखी तीखी ग्रीन वाली। मिर्ची आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो। उसके बाद क्या करेंगे, एक कटोरी हम लेंगे मूंग दाल, आधी कटोरी चना दाल और आधी कटोरी उड़द दाल। आप रेशियो अपने हिसाब से रख सकते हो। इसको हम वॉश कर लेंगे और दो से तीन घंटे के लिए अच्छे से सोक कर देंगे। जब ये साइज़ में डबल हो जाएगी तो हम इसको पीस लेंगे। नमक डाल के और जो चटनी बनाई थी वो इसमें थोड़ी सी डाल के अच्छे से हमें इसमें एयर क्रिएट करनी है, बबल्स क्रिएट करने हैं, ताकि ना ये बहुत ही ज़्यादा फ्लफ़ी बने। हाथ से कर सकते हैं, विस्कर से कर सकते हैं। मैंने हाथ से ही किया था। और मीडियम हॉट ऑयल में हम इसको फ्राई करेंगे। उससे पहले हम इसको पानी में डाल के देख लेंगे फ्लोट हो रहा है नहीं हो रहा। अगर फ्लोट होगा तो बैटर बिल्कुल अच्छे से रेडी है। मीडियम ऑयल में डाल के फ्राई करेंगे और गरम गरम इसको फ्राई करते रहेंगे जब तक कि क्रिस्पी ना हो जाए। और ट्रस्ट मी भाई इतने टेस्टी बने थे ना ये। बस इसको निकाल लेंगे टिश्यू पे और फिर करेंगे हम इसको बढ़िया तरीके से असेंबल। इस पर डालेंगे बहुत सारी मूली और धनिया का मिक्सचर जो हमने ऑलरेडी बना के रखा है, इसके ऊपर डालेंगे ग्रीन चटनी। थोड़ी सी मैंने यहाँ पे टेस्ट के लिए मीठी वाली जो चटनी आती है ना वो भी डाली है, बट वो बिल्कुल ऑप्शनल है। चाट मसाला भी डाला है, ज़रूर ट्राई।